मान दोस्तों जब भी पंजाब का ख्याल मन में आता है तो लहराती फसले नाचते जूमते लोग शूर्वीरों, योदाओं की गुर्भानी की कथाएं और गुर्भानी, सर्वत का भला माइबने वाली गुरूों की गुर्भानी मन में आती है और पंजाब ने हमेशा देश को लीड किया है पंजाब ने किसी भी संकट के मौके देश को नेतरत दिया है चाहे वो आजादी का अंदोलन हो चाहे आजादी के बाद हरे इंकलाब के रूप में ग्रीन रेवुलूशन के रूप में अन्ने के मामले में अनाज के मामले में देश को आतन निर्वर करने का एक टास्क हो तो पंजाब ने हमेशा लीड किया है और पंजाब के लोग हसने खेलने के लिए, खुले दिल के लिए और दूसरों की मदद करने के लिए जाने चाते हैं लेकिन अगर पंजाब के लोगों के आपसी भाईचारे, पंजाब के लोगों की अमन शान्ती और पंजाब के लोगों की आपस में प्यार पर कोई बुरी नज़र डाले, तो पंजाबी किसी भी हालत में ये बरदाश्ट नहीं कर दे. इतिहास गवा है, जिसने भी पंजाब के शोशल भाईचारक सांज को, जिसने भी पंजाब की अमन शान्ती को तोड़नी की रत्ती भर भी कोशिश की, तो पंजाबी नहीं उसका मूँ तोड़मा जवाब दिया. आज मैं आपके सामने बैठा हूँ, पिछले दिनों कुछ तत्व ऐसे थे, जो विदेशी ताक्तों के हाथ चड़कर, पंजाब में महौल खराब करने की बातें कर रहे थे, नफर्त वरी, स्पीच दे रहे थे, कुछ ऐसे कनून के खिलाब बोल रहे थे, तो उन पर कारवाई की गई है, और उस कारवाई के दुरान वो सब लोग पकड़े गए हैं, और उनको सक्ष सक्ष सजा दी जाएगी, क्योंकि आमादवी पार्टी एक कट्टर देशवक्त और इमानदार पार्टी है, पंजाब का अमन चैन और देश की तरक्की हमारी प्राथमिकता है, और कोई भी ऐसी ताकत, जो देश के खिलाफ पंजाब में पनप्रयू, उसको हम बक्षेंगे नहीं, क्योंकि लोगों ने बारी बहुमत देकर हमाद बहुत बड़ी जम्मेदारी दी है, दूसरों के बेटों को ये कहना के आईए, हम ये करेंगे, हम ये गैर करोनी काम करेंगे, आप हमारा सादी जी बहुत असान है, मुझे बहुत लोगों के फोन आए, बहुत पेरेंट्स के फोन आए, माता पिता के फोन आए, के जी आपने बहुत अच्छा किया, पंजाम में अमन और शान्ती रहनी चाहिए, इस मामले में हम आपका साथ देंगे, क्योंकि हमें डर था कि शायद हमारे बच्चे वो गलप बुरी संगत में न पढ़ जाएं, जबके सरकार वो आई है जो बच्चों को पढ़ाने की, स्कूल ओफ एमिनेंस की, बच्चों को तरक्की और रोजगार दलवाने की बाते कर रहे हैं, तो हमारे लिए प्रात्मिक्ता किताबे हैं, हमारे लिए प्रात्मिक्ता लैप्टॉप और कंप्यूटर हैं, हमारे लिए प्रात्मिक्ता कोई गैर समाजिक हत्यार नहीं है, तो मैं तीन क्रोड पंजाबियों का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने इस सप्रेशन के दुरान बहुत साथ दिया पंजाब में कहीं से भी कोई अप्रिय घटना जा कोई पत्थर जा कंकर चलने की भी घटना की रिपोर्ट नहीं आई इससे मेरा भी होसला बड़ा है कि लोग जो है वो शांती चाहते हैं लोग तरक्की चाहते हैं और हमारी सरकार जो है नफरत की राजनीती नहीं करते हैं हम तो तरक्की की राजनीती करते हैं हम सकूलों की बात करते हैं अस्पतालों की बात करते हैं बिजली की बात करते हैं इं 100% secular party है हम लोग किसी धर्म के नाम पर जाती के नाम पर जान अफरत के नाम पर कभी भी राजनीती नहीं करते और पंजाब की शांती और पंजाब की अमन के लिए हम सक्त सक्त कारवई करेंगे जो लोग बुरी कंपनी में, बुरी संगत में फसके पंजाब का कुछ बुरा सोचने का सपना भी ले रहे होंगे, वो भी गलत है मैं उनको कहना चाहता हूँ कि सपना भी लेना पंजाब में पंजाब की शांती को तोड़ने का यह आपकी गलत फहमी होगी तो मैं एक वार फिर पूरी दुनिया में रहते पंजाबियों को भी आशवाशन दिलवाता हूँ कि मेरा खून का कत्रा कत्रा, मेरे दिल की एक एक धड़कन मेरे एक एक सांस, पंजाब के लिए धड़कता है हाजिर है पंजाब के लिए मेरे खून का के कत्रा, और पंजाब जो है वो नंबर वन सूबा था और नंबर वन सूबा बनाएंगे और पंजाब से लीड देश लेता था और लेता रहेगा आज भी हमारे हजारों जवान जो हैं वो देश की इजादी को कैम रखने के लिए सरहदों पर अपना सीना तान के खड़े हैं इस बात का हमें घरव है तो पंजाब की शांती को पंजाब के पीस को पंजाब की हर्मनी को अगर कोई टच भी करेगा अगर कोई बगारने की सोचेगा भी तो सक्त से सक्त कारवाई होगी ये हमारा वादा है और इसी लिए आपने हमें जुम्यदारी दिया है उस जुम्यदारी के अधार पर ही मैं और आपके बच्चों को पढ़ाएगी, बुजर्गों को अच्छा इलाज देंगे, और तरक्की के नए-नए जो है मौके वो पंजाब में पैदा होंगे, और पंजाब नमबर वन सूबा बनेगा, और देश हमारा, अगर पंजाब नमबर वन सूबा बनेगा, तो देश पूर